नमस्कार दोस्तो, स्वागत छे आप सर्वनू तमारी पोतानी युटुब चैनल पर आजे आपडे धोरण नवना हिंदी विशयनी वार्सिक परिक्षा एप्रिल बेजार त्रेविश माजे लेवावानी छे तेना जे मोश्ट आएमपी सवालो छे तेमनू आजे आपडे आ विडियो नियंदर अभियास करवाना छे गणा बदा विद्यार्थी मित्रोंनी कोमेंटावती यदि गब हिंदी विशयना पण जे मोश्ट आएमपी प्रश्णों छे तेना पण एक विडियो बनाव तो आजे आपडे आ धोरण नवना हिंदी विशयना वार्सिक परिक्षा मा तेना जे मोश्ट आएमपी प्रश्णों छे मोश्ट आएमपी सवालो छे छे तेना विश्णों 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 विडियो प्रियोधा की टोली का रवीवार को क्या कार्यक्रम होता था 2. मनमोहन का भैदूर करने के लिए प्रियोधा ने क्या किया 3. मनमोहन को तेरना सिखाने के बारे में सुर्य नारायन ने क्या कहा प्रियोदा की टोली शेनिवार को स्कूल से छूटने के बाद क्या करती है पांच मुकस्बे के अधिकान्ष लोग प्रियोदा और साथियों को क्यों पहचानते थे तो आब दा मुश्ट आइम पी प्रशनों था त्यार पची दृत्य परिक्षाना जे अभियास करमतो तेमा थी पाठ नंबर अग्यार जे छे तेना जे मुश्ट आइम पी प्रशनों चे ते जोई लेए तेमा पेल उठानेदार मसीहा केसे बन गया वी जू लेखक मोहन को बहुत बड़ा क्यों बताते है त्रीजू लेखक ने उठे अटो वाले की बाद को स्विक्रूती क्यों दी छोथू मोहन की पारिवारिक स्थिति क्या थी पाइचमो घंटे भरतक अपना इंतिजार करने वाले उठे अटो वाले के बारे में लेखक ने क्या महसुस तिया त्यार बच्छी पार्ट नंबर 21 चे छे तेना जे मुस्ट आइमपी प्रश्णों चे ते जोईए तो शेखर ने रास्टिय नाटक लिखना क्यों प्रारंप किया बिजो सवाल चे आ पार्ट मां थी शेखर को अंग्रेजी मत्रू भाषा क्यों लगने लगी थी त्यार बच्छी आपड़े जोई गध्य नंबर 23 तो एमपे लुपीता ने लेखक से क्या वादा कराया बिजो लेखक की मां ने लेखक को कितने रुपे दिये क्यों त्यार बच्पन में लेखक को स्वामी दयानंद जी की जीवनी क्यों अधिक पसंद थी अने चोथु बच्पन में लेखक के घर में कौन कौन सी पत्रीका आती थी त्यार बच्छी दृत्य परिक्षानों जे पाठ्यक्रम चे एमा थी पाठ नंबर 24 ना जे मोश्ट आइम पी प्रश्णों चे तेया पड़े जोई ए तो एमा आप्रमाने ना चे एमा पेलू शे बुद्धी और हाथ किस कार्य के लिए है स्पष्ट कीजिये बिजू ग्नान और पृत्वी की कैसी स्थिती हो रही है त्रीजो सवाल चे मानों की क्या स्थिती हो गई है चोथो सवाल आज मनुष्य की संघर्ष में रत है अने पाचमों सवाल कवी श्री नरेंद्र शर्मा के हदे में केसी व्यता है त्यार पच्छे आपड़े पार्ट नंबर 22 चे चे तेना मोश्टाइम भी प्रश्णों जोई है तो पेलू कीन एतिहासिक घटनाओं के आधार पर कवी श्री ने विरो का वसंत बताया है बिजू कवी श्री सुबद्रा कुमारी चोहान किसे दुरभाग्य मानती है त्रिजू विरो का कैसा हो वसंत ऐसा कौन-कौन पुछ रहे है चोथू रंग और रंग का विधान कैसे है अने पांच मुकहदे अतित अबमोन त्याग ऐसा कवियत्री ने क्यों कहा है त्यार पची आपड़े पार्ट नंबर 24 चोही है तो यहां पहलू कही है कि कबीर भगवान के स्मरण का क्या महत्व बताते है ने बीजू संद की सेवा करने से क्यां लाब होगा त्यार पची चार गुण ना जे प्रश्णों छे ते बे प्रश्णों पुछाता होई छे गुल आठ माक्स माटे तो यहां जे प्रथम परिक्षान अप्यास कुरम माथी पाठ बेज जे छे दे माथी केटलाग मोच टाइम भी प्रश्णों छे ते आपड़े जोई लेए तो यहां पहलू छे शेशुपाल के न्याई मंत्री बनते ही राज्य में न्याई की विशय में क्या परिवर्तन हुआ बिजो सवाल समराट अशोक ने न्याई मंत्री का पद देते हुए शेशुपाल को न्या दिया त्यार पची त्री जो सवाल समराट अशोक ने न्याई मंत्री की खोज केसे की चोथो सवाल न्याई मंत्री ने अपराधी समराट के जीवन की रक्षा तिस प्रकार की पाचमो सवाल समराट अशोक क्यों गदगद हो गए त्यार बची प्रथम परिक्षान आजे अभ्यासक्रम चे पाथिया पुस्तक चे तेमाथी पाथ नमबर आँठ आपड़े जुई है तो पाथ नमबर आँठ नाजे मोज ताइम भी प्रश्णों चे ते एमाँ पहलो सवाल गुलमर्ग की शाम के सौंदर्य का वरणन कीजिए बिजु लेखक ऐसा क्यों कहता है कि गुलमर्ग को कभी पूरा देखा नहीं जा सकता त्रीजु प्रकाश बादल तथा हवा के कारण गुलमर्ग दर्शन में आए रोमांच का वरणन कीजिए त्यार बच्छी चोथू, दिन में गुलमर्ग की शोभा का वर्णन अपने शब्दों में कीजिये पांच मूँ, गुलमर्ग में एक रात के अविस्मरणी अनुभव का लेखक ने किन शब्दों में वर्णन किया है त्यार बच्छी आपड़े जो ये गध्य एक विश, एटले के एक विश्मों पाठे मा पेलू शेखर के घर में अंग्रेजी भाषा के प्रती गहरा प्रभाव था, ऐसा हम केसे कह सकते है त्यार बच्छी बीजू, शेखर ने नाटक लिखना कब आरंब किया, क्यों? त्यार बच्छी बीजू, शेखर के मन में विदीशी वस्तुओं के प्रती घ्रुना क्यों हो गई थी? अन्य चोथू, शेखर का चरित्र चित्रन कीजिये त्यार बच्छी गध्य नंबर त्रेविश एमा पेलू, लेखक को इनाम में मिली पुस्तकों में किन की जानकारी दी गई थी? त्यार बच्छी बीजू, मा के दिये हुए रुपियों का लेखक ने क्या किया, क्यों? त्रीजू, लेखक की प्रिय पुस्तक कौन सी थी? वह कीन बातों से संबंधित थी? अने चोथू, स्कूली बढ़ाई पर्मा के जोर देने से लेखक की बढ़ाई पर क्यां असर हुआ? त्यार बच्छी आपड़े प्रत्थम परिक्षानों जे पाठी अक्रम छे एनी अंदर थी जोए तो पहलो पाठ तो एना जे मोश्टाएंपी प्रशनों छेते जोए तो पहलो सवाल कवी कैसे मांगल्य की आराधना करते है? वीजू, कवी भेदों को नाश करने की बात क्य करते है? त्रीजू, देह मंदिर चित मंदिर एक ही है प्रार्थना काविय पंक्ती का आश्रेश पष्ट कीजिए. चोथो, कवी की क्या अभ्यर्थना है? अने पांच मुसत्य सुंदर मांगल्य की नित्य हो आराधना काविय पंक्ती का आश्रेश पष्ट कीजिए. त्यार बशी एमा जे बीजो मुष्टाएंपी छे त्या प्रमाने पुछारी शागे के मेरो मन अनन्त कहां सुख पावे बंगती का आश्राइश परष्ट कीजिए त्यार बशी त्रीजू सुर्दास ची नेकिन उदाहरणों द्वारा अपनी अनन्य भक्ती प्रकट की है चोथू सुर्दास अपने आपको धन्य क्यों मानते है ने पांच मुँ बालक स्री कृष्टन के स्वरूप का वर्णन कीजिए त्यार बशी द्रित्य परिक्षानों जे पाठियक्रम छे तो एमाथी जे विश्मो पाठ शेते ना जे मुष्टाइमपी प्रश्णों छेते जोई है तो मनुष्य के लिए कोई भी कारी असंभव नहीं है काव्यके आधार पर अपने विचार प्रकट कीजिए त्यार बशी बीजू धर्ती की शान कविता में कभी ने कीन प्राकरूतिक द्रश्चों का चित्रन किया है कैसे त्यार बशी पध्य नंबर 24 अटले के 24 माठ पाठ मां ती जे मुष्टाइमपी प्रश्णों छेते जोई है तो एमा पहलो सवाल कबीर ने संतोष की महिमा किस प्रकार बताई है बिजो सवाल कबीर सज्जन और दुर्जन में क्या अंतर बताते है त्यार बशी आपने लेखन विभागनी बाद करिये तो एमा जे विचार विस्तार शे त्रण माक्स माठ पूछाए शे एसी बानी बोलिये मन का आपाग होए औरन को शितल करे आप हो शितल होए तो आज ये विचार विस्तार शे ते मोश टाइम पीछे तो आटला विचार विस्तार परिक्षाप पजेता पहला जरूर्ट से एक वकत करी ले जो त्यार पची बीजू बड़े न हुजे गुनन बिन विरुद बढ़ाई पाई कहत धतुरे सो कनक गहनो बढ़ियो न चाई त्यार पची जो दिन सबन को लखत है दिन ही लखे न कोई जो रहीम दिन ही लखे दिन बंदू सम होई त्यार पची चोथो शे रहीमन देखी बड़े न को लगून दीजिये डारी जहां काम आवेसुई कहां करे तरवारी पाजमू जो रहीम उत्तम प्रकुरूती का करी सकत कुसंग चंदन विश्व्याप्त नहीं लपटे रहत बुजंग शट्टू फरिष्टे से बहतर है इंसान बनना मगर इसमें पढ़ती है मेहनत ज्यादा त्यार पची साथ मुरहिमन वे नर मर चुके जे कहू मांगन जाहीं उनसे पहिले वे मुई जिन मुख निकसत नाहीं त्यार पची आठ मुँ गुरू कुमहार सिश कुम्भ है गड़ी गड़ी काढ़े खोट भितर हाथ सहार दे बाहर बाहें चोट त्यार पची नव मुँ तरुवर फली नहीं खाते सर्वर पियही न पान कहीं रहीम परकाजहित संपती सुचहीं सुजान त्यार पची दस मुँ छे खीरा को मुँ कोटी के मली यते नोन लगाए रहीमन कुरूए मुखन की चहिये यही सजाए अग्यार मुँ छे रहीमन धागा प्रेम का मत तोडो चटकाई तुट से फिर न जुडे जुडे गाट परिजाई त्यार पची जे कहानी लेखन से त्रण मक्स माटे पुछाती भई शेतो जे कहानी ना मुद्दा ओशे ते पणी आपने आपेला शे तो पेली कहानी आप्रमाण आवी शके के एक राजा लडाय में हारना शत्रू का भई गूफा में चिपना छेत पर चड़ने के लिए लोमड़ी और सारस में मित्रता, लोमड़ी का सारस को छकाने का विचार, दावत का न्योता, थाली में खीर परोशना, लंबी चोँच, चारस का भुखा रहना, सारस का बदला लेना, लोमड़ी को निमंत्रन, सुराही में आमरस परोशना, लोमड़ी का भुखा रहना और स ट्यार बच्याब्ण त्री जोजोए चोटा सा गाउं एक गरीब नाई मूर्गी पालन करना एक जादुई मूर्गी रोज सुवर ना का एक अंडा देना नाईकी मती मारी जाना जैदा लोब करना मूर्गी को मार डालना कुछ न पाना पच्चतावा और सिख तो आ प्रमानी या वारताओ तमार बनावानी छे लखवानी छे इमा चो थु एक हट्टा कट्टा जवान रास्ते पर भीख मांगना एक संत का आगवन युवख का भीख मांगना संत का सोचना युवख के बादचीत संत का कहना मैं तुमें पांच रूपे दूंगा बदले में तू मुझे एक हात दो युवक कास इंकार 10 रुपे देखकर बदले में 2 साथ मांगना 100 रुपे देखकर एक आख मांगना युवक का समझ जान और सिक त्यार पस्य पांच मी मोष्टा ऐंपा जये कहानी छे त्याहिए आपली छे केग भारती युवक, सेना में भरती, युद में जाना, दुश्मन की तोपों कामूं बंद करना, आवशक युवक का दरड निश्चाई, उसका आग गलती तोपों तक पहुच जाना, सफलता मिलना, किन्तु विर्गती पाना, वर्णों प्रांत सम्मान और बोध त्यार पची एहवाल लेखन, पंतरण माक्स ने अंदर पुछा था वोई शे, तो आपने या केटला के एहवाल पंदर शावेला शे, जमके आपके विद्याले में योग दिवस का कार्यक्रम आयोचित किया गया था, उसके बारे में करीब पचार शब्दों में एहवाल, जो आपके विद्याले में पतंग महुत्सव आयोचित किया गया था, उसके बारे में करीब पचार शब्दों में एहवाल, जो अपने विद्याले में मनाये गए, पारितोशिक वित्रन समारो का करीब पचार शब्दों में एहवाल लिखिये, चोथो अपने विद्याले में स् सचता अभ्यान कार्यक्रम संपन्न हुआ उसके बारे में करीब 15 शब्दों में एहवाल लिखे त्यार बची पत्र लेखना पर नया पेलू छे त्रण माक्स ने अंदर तो पत्र लेखना किटला कमुष्टाएंपी पत्रों पने ही अपड़े दर्शाइवाचे जेम के पेलू राजा भवन महत्मा गांधी रोड गुंबई सेक्षमा अपनी सकी पुझा को विद्याले द्वारा आयोचित स्वच्चता अभ्यान का वर्णन करते हुए पत्र लिखती है त्यार भची बीजु शे तेर आदर्श बवन से मनोज वडूद्रा निवासी अपने मित्र राजेश को गांधी जेन्ती के अवसर पर उनकी शाला में आयोचित समारोख का वर्णन करते हुए पत्र लिखता है त्यार भची त्रीजु तेर सो तिन सो तेरा अनन्तवाडी मंगलेश्वर भरुट से काजल पुना निवासी अपनी सक्षी राधिका को बचत का महत पर समझाते हुए पत्र लिखती है चोथुशे जहन्त नगर आमबावाडी एहमदाबाद से विजय आनन्त निवासी अपने मित्र को मोबाइल फोन का उप्योग विवेक से करने के लिए सुझाव देते हुए पत्र लिखता है पाजमों 124 नेहमिलन सोसाइटी को वेनगर वड़ोदा से निखिल एमदाबाद निवासी अपने मित्र रवी को मता पिता की सेवा करने की सलाह देते हुए पत्र लिखता है त्यार पची निबंध आपने पुछाईचे छव माक्स ने अंदर तो केटलाक मोस्ट आइम पी निबंध छे एपन ही आपड़े दर्शावेलाचे जमके आदर्श विद्यारफी मेरा प्रिय प्रवास एक गरिब बालक की आत्मकथा मनो रंजन के आधुनिक साधन विज्यान वर्दान या अभिशाप द्यार बची जल ही सब काबल मेरा शोग मात्यू प्रेम मेरा प्रिय नेता बापू और प्रष्टा चार शिक्षा का कैंसर तो मित्रो आ प्रमाणेन आजे मुष्टा आएमपि प्रष्ट्नों छे ये जह भुठ्याई शक्ये शखे तो आपनी चैनलू पर हिंदी सिवाईना भद्धाज विश्या आजे मुष्टा आएँब्पी प्रष्ट्णों छे वार्षिक परिक्षा बे।्या त्रेविश खर्चार्य करें